साल 2023 आप लोगों के लिए स्पिरिचुअल अपलिफ्टमेंट का ईयर है। ये साल आपके लिए लर्निंग का ईयर है। इस साल आप ज़्यादा स्पिरिचुअली इंक्लाइंड फील कर सकते हैं, ज़्यादा कनेक्टेड फील कर सकते हैं और ये डिवाइन कनेक्टिविटी आपको इंट्रोस्पेक्ट करने में मदद करेगी। आप ये आप ये समझ पाएंगे कि एक्चुअली कौन से वो फैक्टर्स थे, कौन से वो लूप होल्स थे, कौन से वो पॉइंट्स थे जो आपकी ग्रोथ में बाधा थे और उनको सुधारने की ज़रूरत है, किन जगहों पे आपको सुधार कार्य करने की ज़रूरत है। और ये वो साल है जब वो लर्निंग्स के साथ, उन इम्प्रूवमेंट्स के साथ आप कहीं ज़्यादा बेहतर काम आकर्षित कर पाएंगे, बेहतर वर्क अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिलेंगी, उससे ज़्यादा पैसा आपको मिलेगा, आपकी इनकम बढ़ेगी और स्पेशली इस साल आपकी सेविंग्स बढ़ेंगी। फुलफिलमेंट का ईयर है आपके लिए ये। आप बेहतर कमाई करके आपके अंदर की फुलफिलमेंट, आपकी जो डिज़ायर्स हैं आप उनको पूरा कर पाएंगे और ज़्यादा संतुष्ट आप महसूस कर पाएंगे। इस साल मई जून के महीने में आपको फॉरेन की तरफ से भी काम मिल सकता है और उसको पूरा करने के लिए आपको फॉरेन ट्रैवल भी करना पड़ सकता है। और यही वो समय है लगभग मिडल ऑफ the year जब आप अपने परिवार के साथ किसी धार्मिक स्थल की यात्रा भी कर सकते हैं, एक रिलीजियस एक्सकर्जन हो सकता है, आप जाने बाहर जा सकते हैं। जो लोग अभी तक शादीशुदा नहीं हैं और शादी का इंतज़ार कर रहे हैं उनके लिए मार्च अप्रैल का महीना बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग चांसेस लेके आ रहा है मैरिज होने के लिए, तो तैयार रहिए, इस साल शादी के होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। और जो लोग केमिकल्स के बिजनेस में हैं, केमिकल, कंस्ट्रक्शन, मेटल्स की इंडस्ट्री में हैं, ऑटोमोबाइल के फील्ड में हैं, स्टॉक्स के फील्ड में हैं, या जो बैटरी ऑपरेटेड व्हीकल बनते हैं उस तरह के ट्रेड में हैं, उस तरह के बिजनेस में हैं, या स्पोर्ट्स की लाइन में हैं, ये सब लोगों के लिए साल 2023 विशेष 2023 विशेष रूप से बड़ी अच्छी ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़ लेके आने वाला है। सिर्फ एक ही पॉइंट ऑफ कंसर्न है कि इस साल आप हर्डल से परेशान ना हो। यदि आपके एफर्ट्स में, आपके काम करने के दौरान बाधा आती, बाधा आती है, तकलीफ़ें आती हैं, अड़चने आती हैं, तो उससे परेशान ना हो, फ्रस्ट्रेट ना हो और फ्रस्ट्रेशन में आके जल्दबाजी में कोई डिसीज़न ना कर लें, कोई एक्शन ना कर लें, कोई बात ना बोल दें। अपना कूल बनाए रखें, धैर्य बनाए रखें और सही अपॉर्चुनिटी का और सही समय का इंतज़ार करें। सही अपॉर्चुनिटी आपको जब मिलेगी तब आप परफॉर्म करेंगे तो बेस्ट रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। इस साल के लिए, साल 2023 में मैक्सिमम आपको ग्रोथ मिले, सक्सेस मिले, इसके लिए सक्सेस मंत्र है कि पक्षियों को ज़रूर आप फीड कराते रहें, बर्ड्स को फीड कराएं। आपके रीजन में जो भी बर्ड्स हैं उनको आप फीड ज़रूर कराएं, या फिर आपके एरिया के जो वेटरनरी हॉस्पिटल हैं, जो जानवरों के अस्पताल हैं, उसमें जाके भी आप अपनी सर्विसेज या पैसा या खाना वहाँ पर आप दे सकते हैं। साल 2023 के लिए आपका मनी मंत्रा है कि नंबर फाइव और नंबर एट को सबसे ज़्यादा प्रेफरेंस दीजिए। आपको जो भी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस करनी है, आपको जो भी एफर्ट करने हैं, किसी क्लाइंट से मिलने जाना है, इंपॉर्टेंट मीटिंग है, उसकी डेट टाइम डिसाइड करनी है, प्रोडक्ट का प्राइस डिसाइड करना है, किसी व्यक्ति को पेमेंट के लिए कॉल करना है, तो ये सारे एफर्ट्स के लिए नंबर फाइव और नंबर एट को आप प्रेफरेंस दीजिए। कोई भी डेट जिसका टोटल फाइव आता है, एट आता है, या कोई भी टाइम जिसका टोटल फाइव या एट आता है, जैसे तीन बज के बीस मिनट, शाम को पाँच बजे, कोई भी ऐसा टाइम जो इन दो नंबर्स पे आता है, उनको आप प्रेफरेंस दे सकते हैं। इसके अलावा ब्लू, ब्लैक और ग्रे, ये तीन कलर हैं। बेसिकली ब्लैक के शेड हैं, ब्लू के शेड हैं, लाइटर और डार्कर वर्जन। इनको आप प्रेफरेंस दीजिए, इनके इनके आप कपड़े पहन सकते हैं, इनको आप सराउंडिंग्स में यूज़ कर सकते हैं। इन कलर से आपको ग्रोथ और सक्सेस में आपको हेल्प मिलेगी। नंबर तीन और नंबर आठ के लोग आपके लिए विशेष रूप से सहयोगी सहयोगी होंगे इस साल में, सपोर्टिव होंगे, ये लोग आपके लिए मददगार साबित होंगे। और इसके अलावा पश्चिम दिशा आपके लिए सहायक होगी। वेस्ट इज़ द डायरेक्शन जहाँ पे बैठ के आप अपना काम करें या पश्चिम दिशा से आप कोई बिजनेस या अपॉर्चुनिटीज़ को एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और यदि आप पश्चिम दिशा में बैठ के काम करेंगे तो आपका बेहतर आउटपुट आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, बेहतर रिटर्न, आपकी जो परफॉर्मेंस है वो इम्प्रूव परफॉर्मेंस आप एक्सपीरियंस कर सकते हैं। इस साल में अप्रैल से लेकर जून तक का जो टाइम है वो आपके लिए ख़ास तौर पे आपके लिए सपोर्टिव होगा, आपके लिए विशेष रूप से फ़ायदेमंद साबित होगा। I trust NumeroVastu के पॉइंटर्स आपको साल 2023 का मैक्सिमम फ़ायदा लेने में मदद करेंगे। Wish you all a very happy new year. Thank you. Stay connected.